हेलो प्यारे बच्चों, आज हम साइंस की वर्कशीट नंबर एट करेंगे Class 9 की। गति। रीमा और सीमा रेल से अपने गांव जा रहे थे। रीमा ने एक पहेली पूछी कि वे दोनों गति कर रहे हैं और गति नहीं भी कर रहे हैं, कैसे? सीमा ने कहा, हम लोग रेलवे स्टेशन से तो दूर जा रहे हैं पर आपस में कोई गति नहीं कर रहे, यानी आपस में वो एक दूसरे के साथ ही हैं तो कोई गति नहीं हो रही, एक दूसरे के सापेक्ष। गति यदि कोई वस्तु जैसे रेल किसी स्थायी बिंदु जैसे रेलवे स्टेशन के सापेक्ष अपनी स्थिति बदलती है तो हम कहते हैं कि वस्तु गति में है। तो गति कई तरह की हो गई, सरल रेखीय गति, वर्तुल गति, आवर्त गति और दोलन गति। नंबर एक, सीधी रेखा में गति या सरल रेखीय गति, जैसे सीधी सड़क पर चलते वाहन हैं या ट्रेन सीधे ट्रैक पर एक ट्रेन चल रही है तो वो सीधी या सरल रेखीय गति हो गई। वृत्त पथ में गति, वर्तुल गति, जैसे बहुत विशाल पहिए वाला झूला है, है ना, कोई पंखा चल रहा है तो पंखे की आउटर जो पंखड़ी है ना वो वर्तुल गति में है, या कोई उपग्रह किसी ग्रह का चक्कर लगा रहा हो। थर्ड है, एक मध्य बिंदु के आगे या पीछे दोलन गति, आवर्त गति, जैसे दीवार घड़ी का लोलक है या झूला, ये दोलन गति या आवर्त गति के उदाहरण हैं। दोलन गति में भी वस्तु अपने स्थान पर ही मूव करती रहती है, जैसे झूला आगे जाएगा फिर पीछे जाएगा लेकिन रहेगा वहीं, है ना। इस तरह से घड़ी जो होती है तो वो भी इस तरह से गति करती है। आवर्त गति, जब कोई वस्तु एक निश्चित समय अंतराल पर एक निश्चित पथ पर खुद की गति को दोहराती है, इस प्रकार की गति को आवर्त गति कहते हैं। दोलन गति एक प्रकार की आवर्त गति है। इसके उदाहरण हम पहले दे चुके हैं आपको, झूला और घड़ी का लोलक। दूरी, एक वस्तु द्वारा किन्हीं दो बिंदुओं प्रारंभिक और अंतिम के बीच तय की गई कुल लंबाई दूरी कहलाती है। जैसे दिए गए चित्र में एक कार बिंदु ए से बी तक चलती है और ए से बी के बीच रास्ते की कुल लंबाई 10 किलोमीटर है, तो हम कह सकते हैं कि कार ने ए और बी तक पहुंचने में 10 किलोमीटर की दूरी तय की। अब हम प्रश्नों को देख लेते हैं। तीन प्रकार की गतियों के नाम लिखिए, प्रत्येक को प्रत्येक के दो उदाहरण दीजिए। तो तीन प्रकार की गति ये हो गई। सरल रेखीय गति, ठीक है, उदाहरण हो गया जैसे सीधी सड़क पर चलते वाहन और रेलवे ट्रैक पर चलती ट्रेन, सीधे रेलवे ट्रैक पर चलती ट्रेन। वृत्तपथ, वृत्त वर्तुल गति, वृत्त पथ में गति या वर्तुल गति, जैसे बहुत विशाल पहिए वाला झूला और कह सकते हैं, और कोई उपग्रह किसी ग्रह का चक्कर काट रहा हो। दोलन गति या आवर्त गति, ठीक है, इसमें आ जाएगा दीवार घड़ी का लोलक और झूला। दो एग्जाम्पल हो गए, एक ये होगा और एक ये, ठीक है।
किसी वस्तु द्वारा तय की गई दूरी किस अवस्था में शून्य होगी? तो जब वह वस्तु गति कर रही है तो दूरी किसी भी अवस्था में शून्य नहीं हो सकती, वह तभी शून्य होगी जब वह वस्तु स्थिर होगी, यानी जब गति करेगी तो कुछ ना कुछ दूरी तो वह तय करेगी। तो दूरी अगर वस्तु गति में है तो वह किसी भी अवस्था में दूरी जो है वह शून्य नहीं होगी। यदि आपके घर और स्कूल के बीच की दूरी दो किलोमीटर है, यदि आप रोज़ स्कूल जाते हैं तो आप पाँचवें पाँच दिनों में कितनी दूरी तय करेंगे? ठीक है, तो भाई दो किलोमीटर है तो एक दिन में कितना हो गया, two plus two, four kilometre होगा। एक दिन स्कूल जाने में फोर किलोमीटर लग गए। ठीक है, तो पाँच दिन में कितने लगेंगे, पाँच से गुणा कर लेंगे तो कितना आ जाएगा, बीस किलोमीटर। ठीक है, तो बीस किलोमीटर की दूरी आप तय कर लेंगे। प्रश्न चार है, पृथ्वी लगातार घूम रही है और गति कर रही है, तो इसका अर्थ क्या यह हुआ कि पृथ्वी के पेड़ भी गति कर रहे हैं? क्यों, क्यों नहीं? पृथ्वी के पेड़ गति नहीं कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि वह जिस स्थान पर खड़े हैं पृथ्वी के सापेक्ष वह जिस स्थान पर खड़े हैं वो स्थिर है, पृथ्वी के सापेक्ष गति नहीं कर रहे हैं, जिस पॉइंट पर खड़े हैं उस पॉइंट पर ही खड़े हैं, इसलिए वह गति, उनको गति नहीं माना जाएगा। तो इस तरह से आपने एक वर्कशीट की, तो आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो कमेंट सेक्शन में आप पूछ सकते हैं।